कारकम में हमारे साथ जुड़े विभिन्द राज्यों के आदर्णिय मुख मंत्री, उपमुख मंत्री, केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहयोगीगाण, तुरिजम इंड़स्ट्री के साथ ही देश विदेश से वारान से पहुँचे तुरिष्ट, अन्य महनुभाव, देवी और सज्जनों, आज लोड़ी का उमंग भरा त्योहार है, आने वाली दिनों में हम उत्रायन, मकर्शक्रांती, भोगी, बिहु, पौंगल, जेसे अनेक विद पर्वभी मनाएंगे, मैं देश और दुनिया में इन त्योहारों को मना रहे, सभी लोगों को बधाई देता हूँ, अपनी शुब कामनाई देता हूँ, साथ्यों, हमारे पर्वों, दान, दक्षिना, तब तपस्या, हमारे संकल्पों की सिद्धि के लिए, हमारी आस्था, हमारी मान्यता का एक अपना महत्व है, और इसमें भी हमारी नदियों की भूमी का महत्वपुण है, ऐसे समय में, हम सभी नदी जलमार्गों के विकास से जुड़े, इतने बड़े उत्सव के साक्षी बन रहे हैं, आज मेरी कासी से डिबुरगण के बीच दुनिया की सबसे लंबी नदी जलियात्रा गंगा विलास कुरुज का शुभारंब हुआ है, इससे पूर्वी भारत के अनेक परियटक स्थल वर्ल्ड तुरिजम मैप में और प्रमुक्ता से आने वाले हैं, काशी में गंगा पार, ये जो नई निर्मित अध्भुत टैंट सिटी से वहां आने और रहने का एक और बड़ा खारण देश दुनिया के परियटकों स्रद्धावलों को मिला है, इसके साथ साथ आजपस्चिम मंगाल में, मल्टी बोडल टर्मिनल, यूपी और बिहार में, फ्रोटिंग जेटी, असम में, मेरी टाइम स्कील सेंटर, सी प्रिपेर सेंटर, टर्मिनल कनेक्टिमीटी प्रोजेक्ट, ऐसे एक हजार करोड रुपे से अधिक के प्रोजेक्ट का भी, शिलान्यास और लोकारपन हुआ है, ये पुर्वी भारत में ट्रेड और टूरिजम से जुड़ी संभावनाओं का विस्तार करने वाले हैं, रोजगार के नए अउसर बनाने वाले हैं, साथियों, गंगाजी हमारे लिए सिर्फ एक जलधारा भर नहीं है, बल्कि ये प्राचिन काल से इस महान भारत भूमी की तब तपस्या की साक्षी हैं, भारत की स्थितियां, परिस्थितियां कैसी भी रही हो, मा गंगे ने हमेशा कोटी-कोटी भारतियों को पोशित किया है, प्रेरित किया है, इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है, कि गंगा जी के किनारे की पुरी पट्टी की आजहादी के बाद विकास में पिछरती ही चली गई, आगे जाने की तो बात ही छोड़ दीजिए, इस बज़र से लाखों लोगों का गंगा किनारे से पलायन भी हुआ, इस थिती को बदला जाना जरूरी था, इसलिए हमने एक नई एप्रोच के साथ काम करना तै किया, हमने एक तरफ नमामी गंगे के माध्यम से गंगा जी की निर्मलता के लिए काम किया, वहीं दूसरी तरफ अर्थ गंगा का भी अभियान चलाया, अर्थ गंगा यानि हमने गंगा के आसपास बसे राज्यों में आर्थी गतिविध्यों का एक नया वातावर्ण बनाने के लिए कदम उठाए, ये गंगा विलास कुरूच इस अर्थ गंगा में उसके एक भियान को नई ताकत देगा, उत्तरप्रदेश, बिहार, असम, पस्चिम मंगाल और मंगला देश की आत्रा के दोरान, ये कुरूच हर तरह की सुविधा मुहया कराएगा, साथ्यों, आज मैं उन सभी विदेशी टुरिस्ट का विशेज अभिनंदन करता हूँ, जिस कुरूच के माध्यम से पहले सफर पर निकलने वाले हैं, आप सभी एक प्राचीन शहर से, एक आधुनिक कुरूच से सफर करने जा रहे हैं, मैं अपने इन विदेशी टुरिस्ट साथ्यों से विशेश तौर पर कहूंगा की, India had everything that you can imagine, it also has a lot beyond your imagination, India cannot be defined in words, India can only be experienced from the heart, because India has always opened her heart for everyone. Irrespective of region or religion, creed or country, we welcome all our tourist friends from different parts of the world. साथ क्यों? एक क्रूज यात्रा एक साथ अनेक नए अनुभव लेकर आने वाली है। ये जो लोग इसमें से अध्यात्म की खोज में हैं। उन्हें वारानसी, काशी, बोध गया, विक्रम शिला, पत्ना साहिब। और माजूली की यात्रा करने का सोभागी मिलेगा। जो मल्टी नेशनल क्रूज का अनुभव लेना चाहते हैं, उन्हें धाका से होकर गुजारने का अवसर मिलेगा। जो भारत की नेशरल डावर्सिटी को देखना चाहते हैं, उन्हें ये क्रूज सुन्दरवन और असम के जंगलों की सैर कराएगा। जिन लोगों की रूची भारत में नदियों से जुड़े सिस्टिम को समझने में हैं, उनके लिए यात्रा बहुत महत्पन होगी। क्योंकि ये क्रूज 25 अलग अलग नदियां या नदी धाराओं से होकर गुजरे गया। और जो लोग भारत के सम्रद्ध खान पान का अनुभू लेना चाहते हैं, उनके लिए भी ये बहत्रीन अवसर है। यानि भारत की विरासत और आधुनिक्ता का अद्वुत संग्यम हमें इस यात्रा में देखने को मिलेगा। क्रूज टुरिजम का ये नया दौर इस खेत्र में हमारे युवा साथियों को रोजगार, स्वरोजगार के नए अवसर भी देगा। विदेशी परियटकों के लिए तो ये आकर्शन होगा ही। देश के भी जो परियटक पहले ऐसे अनुभवों के लिए विदेश जाते थे वे अब पुर्वी भारत, पुर्वी भारत का रुख कर पाएंगे। ये क्रूच जहां से भी गुजरेगा, वहां विकास के एक नई लाइन तयार करेगा। क्रूच टूरिजम के लिए ऐसी ही व्यवस्ताएं हम देश भर के नदी जलमारगाओं में तयार कर रहे हैं। शहरों को बीच लंबे रिवर क्रूच के अलावा हम अलग-अलग शहरों में छोटे क्रूच को भी बढ़ावा दे रहे हैं। काशी में भी इस प्रकार की व्यवस्ता अभी चल रही है। यह हर परियटक वर की पहुंच में हो। इसके लिए बजेट से लेकर लगजरी क्रूच तक हर प्रकार की सुविधाएं देश में विक्सित की जा रही हैं। साथियों, देश में क्रूच टूरिजम और हेरिटेज टूरिजम का यह संगम ऐसे समय में हो रहा है। जब भारत में परियटन का एक बुलंद दौर शुरू हो रहा है। भारत की वैस्विक भुमिका जैसे जैसे बढ़ रही है। वैसे वैसे भारत को देखने, भारत को जानने और भारत को समझने की उत्सुकता भी बढ़ रही है। इसलिए बीते आठ वर्षों में हमने भारत में तुरिजम सेक्टर के विस्तार पर विशेश बल दिया है। हमने अपने आस्था के स्थानों, तीर्थों, एक्तियासिक स्थलों के विकास को भी प्राफिक्ता बनाया है। काशी नगरी तो हमारे इन प्रयासों की साक्षात साक्षी बनी हैं। आज मेरी काशी की सडके चोड़ी हो रही हैं। गंगा जी के घाट स्वच्च हो रहे हैं। काशी विश्वनाद धाम का पुनर निर्माण होने के बाद, जिस प्रकार स्रध्धालू और परेटर को अमें उत्सा देखा जा रहा है। वो भी अबुत्पुर्व है। बीते वर्ष जितने स्रध्धालू काशी आये हैं। उत्से हमारे नावी को रेडी ठेले रिक्ष्या वालों, दुकानदारों, होटल गेस्टाउट चलाने वालों, सभी को लाब हुआ है। अब गंगा पार के छेत्र में इन नई टेंट सिटी, काशी आने वाले स्रध्धालूओं को, परियटकों को एक नया अनुभव देगी। इस टेंट सिटी में आदुनिक्ता भी है, अध्यात्म भी और आस्था भी है। राग से लेकर स्वाद तक बनारस का हर रस, हर रंग इस टेंट सिटी में देखने को मिलेगा। साथियों, आज का ये आयोजन, 2014 के बाद से देश में जो नितियां बनी, जो निर्ने हुए, जो दिशात है हुई, उसका प्रतिवींब है। 21 सदी का ये दशक भारत में इंफ्रास्ट्रक्टर के काया कल्प का दशक है। इस दशक में भारत के लोग आधूनिक इंफ्रास्ट्रक्टर की जो तस्वीर देखना जा रहे हैं, जिसकी कल्पना तक किसी जमाने में मुश्किल थी। चाहे घर, टॉयलेट, बिजली, पानी, कुकिंग एस, शिक्षन संस्तान और अस्पताल जैसा सामाजिक इंफ्रास्ट्रक्टर हो, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्टर हो, या फिर रेल्वे, हाइवे, एर्वे और वोटर्वे जैसा फिजिकल कनेक्टिविटी इन से जुड़ा हुआ इंफ्रास्ट्रक्टर हो। ये आज भारत के तेज विकास का, विक्सित भारत के निर्मान का सबसे मजबुत संब है। नए भारत के विकास का प्रतिमिम हम सब अनुभव करते हैं। इसमें भी नदी जलमार्ग भारत का नया सामर्त बन रहे हैं। साथियों, आज गंगा विलास कृच की शिरुवात होना भी एक साधारन गटना नहीं है। जैसे कोई देश जब अपने दम पर सेटलाइट को अंत्रिक्ष में स्थाबित करता है, तो वो उस देश की तकनीकी चम्गता को दिखाता है। वैसे ही 32 किलोमिटर से जादा लंबा ये सफर भारत में इनलेंड वोटरवे के विकास नदी जलमार्गों के लिए बन रहे आदुनिक संसाधनों का एक जीता जागता उधारन है। 2014 से पहले देश में वोटरवे का थोड़ा बहुत ही उप्योग होता था। ये हाल तब था जब भारत में वोटरवे के माध्यम से व्यापार का हजारों साल पुराना इतिहास था। 2014 के बाद से भारत अपनी इस पुरातन ताकत को आधुनिक भारत के ट्रांसपोर्ट सिस्टिम की बड़ी शक्ति बढाने में जूटा है। हमने देश की बड़ी नदियों में नदी जलमार्गों के विकास के लिए कानून बनाया है। विश्त्रत एक्षन प्लान बनाया है। 2014 में सिर्फ पांच राष्ट्रिय जलमार्ग देश में थे। आज 24 राज्यों में 111 राष्ट्रिय जलमार्गों को विक्सित करने पर काम हो रहा है। इन में से लगभग दो दर्जन जलमार्गों पर सेवाय अभी चल रही है। आठ वर्ष पहले तक सिर्फ तीस लाख मेट्रिक टन कार्गों ही नदी जलमार्गों से ट्रांस्पोर्ट होता था। आज ये केपिसिटी तीन गुना से भी अधिक हो चुकी है। नदी जलमार्गों का इस्तेवाल करने वाले लोगों की संक्या भी लगातार बढ़ रही है। इसमें भी गंगा पर बन रहा ये नेश्लल वाटरवे पूरे देश के लिए एक मोडल की तरह विक्सित हो रहा है। आज ये वोटरवे, ट्रांसपोर्ट, ट्रेड और टुरिजम तीनों के लिए एक महत्वपूर्ण माध्यम बन रहा है। साथियों, आज का ये आयोजन पूर्वी भारत को विक्सित भारत का ग्रोथ इंजिन बनाने में भी मदद करेगा। पस्तिम मंगाल के हल्दिया में आदुनिक मल्टी मोडल टर्मिनल वारानजी को जोड़ता है। ये भारत बांगलादेश प्रोटोकल मार्क से भी कनेक्टेड है और नौर्थ इसको भी जोड़ता है। ये कोलकता पोर्ट और बांगलादेश को भी कनेक्ट करता है। यानि ये यूपी, बिहार, जारगन, पस्तिम मंगाल से लेकर बंगलादेश तक व्यापार, कारोबार को सुगम बनाने वाला है। इसी प्रकार जेटी और रोरोफेरी टर्मिनलों का भी नेट्वर्क बनाया जा रहा है। इससे आना जाना भी आसान होगा, मच्छवारों को, किसानों को भी सुविदा होगी, साथियों, क्रूज हो, कारो शीप हो, ये ट्रांस्पोर्ट और टूरिजम को तो बल देते ही हैं, इनकी सर्विस से जूड़ी पूरी इंडस्ट्री भी नए आवसरों का निर्मान करती ह इसके लिए जो स्टाफ चाहिए, जो स्किल लोग चाहिए, उसके लिए भी ट्रेनिंग का प्रबंद आवश्रक है, इसके लिए गुहाटी में स्किल डेवलप्मेंट सेंटर बनाया गया है, जहाजों की मरमत के लिए भी गुहाटी में एक नई फसिलिटी का निर्मान किया जा रहा है। साथियों यह जलमार्ग परियावरन की रक्षा के लिए भी अच्छे हैं और पैसों की बचत भी करते हैं। एक स्टडी के मुताबिक सडक के मुकावले जलमार्ग से परिवर्थन की लागत डाई गुना कमाती हैं। वही रेल के मुकावले जलमार्ग से परिवर्थन की लागत एकत्याही कम होती है। आप कल्पना कर सकते हैं कि वोटरवेज से इंधन की कितनी बचत होती हैं। पैसा कितना जादा बचतता है। भारत ने जो नई लोजिस्टिक पॉलिसी बनाई हैं। उसमें भी तेजी से बन रही ये वोटरवेज बहुत मदद करने वाले हैं। इसमें भी बहुत महत्वपुन बात ये कि भारत में हजारो किलोमेटर लंबा वोटरवेज नेटवर्क तैयार होने की शमता है। भारत में जो समासों से जादा नदियां और नदी धाराएं हैं वो लोगों और सामान के ट्रांस्पोर्ट में इस्तिमाल की जा सकती है। ये वोटरवेज भारत में पोर्ट लेट डेवलप्मेंट को भी बढ़ाने में मदद करेंगे। कोशिज यही है कि आने वाले वर्षों में वोटरवेज, रेलवेज और हाइवेज का मल्टी मोडल आधुनिक नेटवार्क भारत में बने। हमने बंगला देश और अन्य देशों के साथ समझोते भी किये हैं, जिससे नौर्थ इसकी वोटर कनेक्टिविटी भी ससक्त हो रही है। साथियों, विख्सित भारत के निर्मान के लिए ससक्त कनेक्टिविटी आवश्यक है। इसलिए हमारा यह अभ्यान निरंतर चलता रहेगा। नदी जलशक्ती, देश के ट्रेड और टूरिजम को नई बुलंदी दें। इसी कामना के साथ सभी कुरूज यात्रियों को सुखद यात्रा के लिए अनेक अनेक सुबकामनाई देता हूँ। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर